फेल्म पुस्पा टुकी स्क्रिनिंग के दोरान भगदर में हुई महिला की मौत के मामले में शुक्रवार दोपर तेलंगाना पुलिस ने अलू अर्जुन को उनके घर से गिरबतार कर लिया। इसके बाद पुलिस ने उन्हें निचली कोट में पेश किया जहां उन्हें 14 दिन की नयाई खिरासत में भेजा गया। शुक्रवार को रिहाई नहीं होगी। अर्जुन के लिए अंतरिम जमानत दी गई है। चचल गुड़ा में जेल अधिक्षक के साथ 50,000 रुपए का निची मुचलका भरने के बाद उन्हें जमानत पर रिहा कर दिया गया। अलु अर्जुन के वकील ने कोट में सुनवाई की दोरान शाहरुख खान से जुड़े एक ऐसे मामले की तुलना की जिन्हें अपनी फिल्म रईस के प्रचार के कारेक्रम की दोरान बडुदरा रिलबे स्टेशन पर भगदर मचने की बाद कानूनी जाज का सामना करना करन कि फिल्म रईस के प्रचार के दोरान शाहरुख खान को देखने के लिए भारी संख्या में लोग इकठे हुए थे किंग खान ने भीर की और कुछ टी-शर्ट फेकी जिसकी वज़े से भगदर मच गई इस दोरान एक शक्स को अपनी जान गवानी पड़ी थी अभिनेता के खिलाब भी मामला दर्ज हुआ था लेकिन गुजरात के हाई कोट और फिर सुप्रिम कोट ने शाहरुख खान को बेकसूर बताते हुए बरी कर दिया था अलू अर्जुन के वकील ने शाहरुख खान को बरी किये जाने का जज्जमेन भी जज के सामने पढ़ा इसमें लिखा था कि अभिनेता पर आरोप तपते होता जब भगदर में हुए ब्यक्ति की मोत का अभिनेता से सीधा कोई कनेक्शन होता वही हमारे मामले में अलू अर्जुन फर्ष्ट फ्लोर पर थे और महिला ग्राउन फ्लोर पर थी अभिनेता नो बच कर 40 मिनट पर वहां गए थे महिला और बच्चा लुवर एरिया में फसे थे अलू अर्जुन के महा पहुचने की जानकारी पुलिस और थीयेटर को भी थी लेकिन किसी ने भी उन्हें आने से नहीं रोका अलू सिर्फ फिल्म देख रहे थे शाहरुक तो कुछ कर भी रहे थे आपको बता दें कि पुश्पा 2 की स्प्रेसल इस्क्रेनिंग 4 दिसंबर को हैदराबाद के संध्या थीयेटर में हुई थी इसमें अचानक से अभिनेता फिल्म की मुख्य अभिनेतरी रश्मिका मंदा में भरती कराया गया घटना के बाद अलू अर्जुन उनकी सुरक्षा टीम थीयेटर प्रबंधन के खिलाब प्रार्थमिकी धर्श की गई रेवती के परिवारदवारा धर्श की गई शिकायत के आधार पर चिकरपली पुलिस स्टेशन में भारती नियाय सहीता कि धारा 105 और 118 की तहत मामरादर्श किया गया था आपको बता दें कि अलू अर्जुन की फिल्म पुस्पाटू ने बॉक्स ऑफिस पर धूम मचा दी है अब तो पुस्पाटू के एक्टर अलू अर्जुन ने खुल्लम खुला भी कह दिया है कि वो चाहते हैं कोई भी फिल्म तीन म आठवें दिन की कमाई के साथ ही पुस्पाटू की हिंदी में कमाई 425 दस्नौ 6 करोन रुपए के करीब हो चुकी है वहीं ये इस साल की सबसे अधिक कमाई करने वाली कई वालिवुड फिल्मों से आगे निकल चुकी है लेकिन इस्ते टू अभी भी इसके सामने मजबूती से खड़ी है वहीं पुस्पाटू ने इस साल सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म कल की 2898 AD बुल्भईया 3 को सिंगहम अगेन तक को पचार चुकी है वीडियो डेस्क अमरुजाला डॉट कॉम अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरूसे के लिए बहुत धनिवाद